Hello all and welcome back to our channel Med for Bio. So guys, आज की वीडियो में हम Vitamins को कैसे इजी वे में याद रखें वो हम देखेंगे। तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को एंड तक देखें। सो Vitamins क्या है पहले वो देख लेते हैं। Vitamin is a organic molecule that is essential micronutrient which an organism needs in small quantities for growth, development and normal functioning. तो ये जो Vitamins होते हैं ये हमारे बॉडी में स्मॉल क्वांटिटीज़ में लगते हैं, इसलिए इन्हें माइक्रोन्यूट्रिएंट भी कहा गया है। ओके, अभी जो Vitamins है इन्हें क्लासीफाई किया गया है वाटर सॉल्युबल और फैट सॉल्युबल में, तो उनको भी देख लेते हैं। तो water soluble vitamins, vitamins which dissolve easily in water and readily excreted by kidney. तो वाटर सॉल्युबल Vitamins वो Vitamins होते हैं जो वाटर में इजीली डिजॉल्व हो जाते हैं और किडनी थ्रू वो बॉडी से एक्सक्रीट आउट भी हो जाते हैं। अब गाइज ये जो Vitamins है वो एक्सक्रीट आउट हो जाते हैं इजीली हमारे बॉडी से, इसलिए इनका जो इंटेक है हमारे बॉडी में हमें बढ़ाना पड़ता है। Okay, so water soluble vitamins है बी एंड सी। इसी तरह फैट सॉल्युबल Vitamins देख लेते हैं। So absorb along with fats in the diet and can be stored in body's fatty tissue. तो ये जो Vitamins होते हैं ये फैट्स में इजीली एब्जॉर्ब हो जाते हैं और बॉडी के फैटी टिश्यू जो होते हैं उनमें जाके ये स्टोर हो जाते हैं। सो फैट सॉल्युबल Vitamins है ए, डी, ई एंड के। अब बहुत से स्टूडेंट जो होते हैं उन्हें वाटर सॉल्युबल और फैट सॉल्युबल Vitamins को याद रखने में थोड़ी तकलीफ हो जाती है, तो इन Vitamins को ईजी वे में कैसे याद रखेंगे वो देखते हैं। ओके, सो, सो गाइज आपने डब्ल्यू बी सी और आर बी सी तो पढ़ा ही है। ओके, तो हम यहाँ पे डब्ल्यू बी सी का यूज़ करेंगे। तो डब्ल्यू से हो गया वाटर और वाटर सॉल्युबल Vitamins हो गए बी और सी। सो वाटर सॉल्युबल Vitamins हो गए बी और सी। ओके, इसी तरह गाइज हमारा एक फ्रेंड है जिसका सरनेम फड़के है। ओके, तो अब ये, हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो पीएच होता है फड़के का वो निकाल कर हम यहाँ पर एफ डालेंगे और एफ से हो गया फैट और फैट सॉल्युबल Vitamins हो गए हमारे ए, डी, के और ई। तो फैट सॉल्युबल Vitamin हो गए ए, डी, के और ई। तो गाइज इसी तरह हम डब्ल्यू बी सी और फड़के वर्ड का यूज़ करके फैट सॉल्युबल और वाटर सॉल्युबल Vitamins को याद रखेंगे। ओके, तो अब ये जो Vitamins हमने देखे उनके जो नाम और उनके जो Deficiency है वो भी देख लेते हैं। तो सबसे पहला है Vitamin ए जिसे रेटिनॉल कहा जाता है। ओके, और अगर उसका Deficiency हो गया तो नाइट ब्लाइंडनेस हो जाता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं नाइट ब्लाइंडनेस। ओके, इसी तरह सेकेंड जो Vitamin है वो है Vitamin सी जिसे एस्कॉर्बिक एसिड कहा जाता है और उसका Deficiency अगर हो गया तो स्कर्वी हो जाता है। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं स्कर्वी का एक सिम्टम। सो हमारा थर्ड Vitamin है Vitamin डी जिसे कोलेकैल्सीफेरॉल भी कहा जाता है और उसके Deficiency को रिकेट्स कहते हैं। ओके, फोर्थ है Vitamin ई जिसे टोकोफेरॉल कहा जाता है और अगर उसका Deficiency हो गया तो हीमोलाइटिक एनीमिया होता है। ओके, इसी तरह Vitamin के जिसे फाइलोक्विनोन कहा जाता है और उसके Deficiency की वजह से ब्लीडिंग प्रॉब्लम्स होते हैं। ओके गाइस, तो गाइस अब हमने जो Vitamins देखे इनको कैसे याद रखें इनके Deficiency और नाम के साथ। तो आपको जस्ट ये जो सेंटेंस दिख रहा है आपको यहाँ पे, इसे याद रखना है। अगर आपने ये सेंटेंस याद रख लिया तो आपको ये सारे Vitamins और उनके Deficiency और नाम के साथ याद रह जाएंगे। तो सेंटेंस है हमारा, Avengers went on night ride, so east home town was decorated with rose and candles, celebrity seems awesome on KBP news. तो एवेंजर्स सबको ही पता है, बहुत फेमस है। ओके, तो ये लोग नाइट राइड पे चले गए, इसलिए ईस्ट होम टाउन जो है उसे डेकोरेट किया रोज, रोज और कैंडल से। ओके, और ये जो सेलिब्रिटीज़ थे ये ऑसम लग रहे थे केबीपी न्यूज़ पे। अब हमारे यहाँ पर होता है एबीपी न्यूज़, हमने यहाँ पर उसको कर दिया है केबीपी न्यूज़। अब इस सेंटेंस से हम इनके Deficiency और नाम को कैसे याद रखेंगे वो देखते हैं। ओके, तो एवेंजर्स का ए हो गया Vitamin ए, नाइट से हो गया नाइट ब्लाइंडनेस और आर से हो गया रेटिनॉल। तो Vitamin ए उसका Deficiency नाइट ब्लाइंडनेस और उसे रेटिनॉल भी कहते हैं। ओके, इसी तरह ईस्ट जो ई है वो हो गया Vitamin ई, एच जो है होम का वो हो गया हीमोलाइटिक एनीमिया और टी से हो गया टोकोफेरॉल। फिर डेकोरेटेड का जो डी है वो हो गया Vitamin डी, रोज का आर जो है वो हो गया रिकेट्स और कैंडल्स का सी से हो गया कोलेकैल्सीफेरॉल। ओके, सेलिब्रिटीज का सी जो हो गया Vitamin सी और उसका Deficiency अगर हो गया तो एस से हो गया स्कर्वी और ए से हो गया एस्कॉर्बिक एसिड। ओके, और हम और जो केबीपी न्यूज़ देखा था हमने, ओके, तो के हो गया Vitamin के, बी से हो गया ब्लीडिंग और पी से हो गया फाइलोक्विनोन। तो गाइस अगर आपने ये सेंटेंस याद कर लिया तो आपको सारे Vitamins और उनके Deficiency और नाम याद रह जाएंगे। ओके, इसी तरह हम अब Vitamin बी को भी देख लेते हैं। ओके, अब Vitamin बी को याद रखने के लिए हमें thoroughly read and practice perfectly Biology for coming exam, ये सेंटेंस को याद रखना है। और अगर हमने ये सेंटेंस याद रख लिया तो टी एच जो थॉरोली का जो टी एच है उसे हम थायमिन याद रखेंगे, आर से हो गया राइबोफ्लेविन, एंड मैंने यहाँ पर जानबूझ के ए एन डी की जगह पर एन डी लिखा है। ओके, तो एन हो गया नियासिन, पी से हो गया पेंटोथेनिक एसिड, सेकेंड वाले पी से हो गया पायरिडॉक्सिन। ओके, Biology वाला बायो जो है उससे हो गया बायोटीन, एफ से हो गया फॉलिक एसिड। ओके, और कमिंग का जो सी है उससे हो गया कोबालामाइन। ओके, तो इसी तरह जो बी वन है वो है थायमिन, बी टू जो है वो है राइबोफ्लेविन, बी थ्री हो गया नियासिन, बी फाइव हो गया पेंटोथेनिक एसिड, बी सिक्स हो गया हमारा pyridoxine, B seven biotin, B nine folic acid और बी ट्वेल्व हो गया कोबालामाइन। तो गाइस ये दो सेंटेंस और हमने जो पहले देखे डब्ल्यू बी सी और फड़ के, इनसे हम पूरे के पूरे जो Vitamins हैं उनके Deficiency और उनके नाम के साथ याद रख सकते हैं।
होपफुली गाइज आपको ये वीडियो अच्छा लगा है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और जाते जाते बस यही कहूँगा, पढ़ोगे तभी तो बढ़ोगे, क्योंकि बढ़ेगा India तभी तो बढ़ेगा India. Thank You.